छठवां OLQ, फैक्टर टू का दूसरा OLQ, कहते हैं इसे cooperation, शॉर्ट फॉर्म COOP। ये cooperation, again we are working in groups, individual तो है नहीं है, हमें हमेशा ग्रुपों में ही काम करना है, तो cooperation का फौज के अंदर बड़ा महत्व है। जॉइंट एफर्ट, अकेले एफर्ट से नहीं, जॉइंट एफर्ट से ही सक्सेस मिलती है और टीम स्पिरिट को पैदा करके रखना है। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको अगर अपना इंडिविजुअल इंटरेस्ट और ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट इसमें क्लैश आता है तो अपने इंटरेस्ट को आपने रेलीगेट करना है और अपने यूनिट के, अपनी ऑर्गेनाइजेशन के, अपने ग्रुप के इंटरेस्ट को आपने आगे रखना है। और इसमें करना क्या है, आपने जो भी काम होता है इन द ग्रुप करेंगे आप, उसको विलिंगली पार्टिसिपेट करना है, किसी के धक्का मारने से नहीं। आपको खुद को अंदर से होना चाहिए कि ये मेरा ग्रुप है, ये मेरी ऑर्गेनाइजेशन है, मुझे करना है और मुझे विलिंगली इसमें पार्टिसिपेट करना है। किसके लिए करना है? अपने हारमोनी बनाते हुए दूसरों के साथ। और क्या करना है, क्या अचीव करने के लिए, ग्रुप का जो गोल है उसको अचीव करने के लिए। और हमें हमेशा इस बात का ख्याल होना चाहिए, कलेक्टिव एफर्ट जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बजाय इंडिविजुअल एफर्ट के। ओके, इसी को देखते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। ये है फुटबॉल फील्ड, यहाँ पे एक रेड टीम है और एक ब्लू टीम है। यहाँ पे आप क्या देखते हैं, रेड टीम का एक प्लेयर है, बड़ा अच्छा इंडिविजुअली बड़ा अच्छा खेलता है, ड्रिबल करता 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 यहाँ से लेके बॉल यहाँ तक लेके आ गया। अब जब यहाँ पे डी में आया तो वो स्कोर करने के इरादे से बॉल को आगे करना चाहता है, लेकिन क्या देखता है, ब्लू टीम के ओपोनेंट्स ने उसको चारों तरफ से घेर रखा है, तो वो तो स्कोर नहीं कर पाएगा। अभी यहाँ पे इसी बंदे का दूसरा टीम प्लेयर खड़ा है, वो कह भी रहा है कि मुझे पास करो, ये लड़का उसको पास नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? वो अपनी इंडिविजुअल ग्लोरी को देख रहा है। वो ये देख रहा है कि मैं ही गोल करूं ताकि कल स्कूल की मैगजीन में मेरा नाम आए कि विजय ने एक स्कोर किया, गोल किया, जिसकी वजह से विक्ट्री हुई। लेकिन वो ये नहीं समझ रहा, अगर वो गोल नहीं कर पाएगा तो टीम हार सकती है। तो क्या इंपॉर्टेंट है, टीम का जीतना या इंडिविजुअल की ग्लोरी? इसी बात को ख्याल करना है। ये फुटबॉल मैच को हमेशा ध्यान में रखें, ये समझने के लिए कि cooperation का एसेंस क्या है।